हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Suraj Patel education में आप सभी दोस्तों का फिर से एक बार स्वागत है। दोस्तों, Mumbai University के तरफ से एक इम्पोर्टेंट नोटिस आ चुका है। यस दोस्तों, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट नोटिस आ चुका है। ये नोटिस दोस्तों जितने भी Mumbai University के आइडियल के एमकॉम के स्टूडेंट हो या एमए के स्टूडेंट हो, पार्ट वन पार्ट टू एमकॉम और एमए दोनों के, साथ ही साथ F Y S Y T Y, चाहे वो बीकॉम के स्टूडेंट हो या बीए के स्टूडेंट हो, इन सभी स्टूडेंट को दोस्तों फिर से एडिशनल एग्जाम देने का मौका मिल चुका है। यस दोस्तों, नोटिस में क्या आया है और क्या नहीं आया दोस्तों मैं आपको पूरा नोटिस बता देता हूं कि नोटिस में क्या लिखा हुआ है। दोस्तों, जिन स्टूडेंट ने अभी एग्जाम दिया था उन स्टूडेंट के लिए भी ये नोटिस अप्लीकेबल है। तो देखिए नोटिस में क्या है। Additional exam for only absent student, जितने भी एमकॉम हुए, एमए हुए, बीकॉम हुए, बीए स्टूडेंट हुए, F Y S Y T Y, अगर कोई भी स्टूडेंट एग्जाम में एब्सेंट था, छु, मतलब छुट्टी ले लिया था, एग्जाम नहीं अटेंड कर पाया था, चाहे वो कोई भी रीजन हो, साइक्लोन का रीजन हो या टेक्निकल रीजन हो, कोई भी रीजन हो, तो वे स्टूडेंट जैसे कि F Y B A repeater, S Y B com repeater, S Y B A और S Y B com fresher and repeater, ये एफ वाई था दोनों और ये एस वाई है, T Y B A fresher and repeater, T Y B com fresher and repeater, M A part one part two fresher and repeater, M com part one and part two fresher and repeater, M A education part one and part two fresher and repeater, ये सभी स्टूडेंट फिर से एडिशनल एग्जाम दे सकते हैं as per Mumbai university guideline base पर दोस्तों। और एग्जाम का जो आपका शेड्यूलिंग है, जो टाइम टेबल होगा, वो सिक्स जुलाई से चालू होगा, मतलब आपका एग्जाम सिक्स जुलाई से चालू होगा। टाइम टेबल Mumbai University जल्द ही अपने पोर्टल पे देगा, जो आपको मेरे इस चैनल पे मिल जाएगा। तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना दोस्तों ना भूले, because मैं ऐसे ही अपडेट आप लोगों के लिए लाता रहूंगा। ठीक है दोस्तों। प्लस कैंडिडेट जितने भी है जिन्हों के जिन्होंने अपना लॉगिन आईडी पासवर्ड जिनको Mumbai University ने सेंड किया था, उनके रजिस्टर मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पर उसी को ही यूज करते हुए आपको इस बार का एग्जाम देना है। आप उसमें जाकर चेक कर लो कि आपका कौन सा एग्जाम आपने अटेंड किया था, क्या किया था, क्या नहीं किया था, एक बार पूरा वेरीफाई कर लो। साथ ही साथ उन्होंने ये हेल्पलाइन नंबर दिया हुआ है। काफी स्टूडेंट का कहना है कि सर हेल्पलाइन नंबर वर्क नहीं करता है, तो दोस्तों एक काम करो, Mumbai University आइडल डिपार्टमेंट के इधर नंबर है, तो दोस्तों आप इस नंबर पे भी कांटेक्ट कर सकते हो और आपके प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाएगा। अगर इन सभी में से कहीं भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है तो वीडियो में कमेंट करना, मैं डेफिनेटली आप लोगों की मदद करने की मैक्सिमम कोशिश करूंगा। अगर आप लोगों को ज्यादा ही कुछ प्रॉब्लम हो रहा है जहां सोल्यूशन नहीं मिल रहा है तो आपको मेरे वेबसाइट पे मेरा नंबर मिल जाएगा, जिसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है। आप मुझसे कांटेक्ट करके आपके प्रॉब्लम को सॉल्व करवा सकते हो। तो I hope दोस्तों कि ये वीडियो आप लोगों के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहा होगा, काफी ज्यादा यूजफुल रहा होगा। तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिए और अपने ज्यादा से ज्यादा दोस्तों में जरूर शेयर कीजिए। फिर से मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।